Welcome friends, Mubish ki kitchen में आज मैं बनाऊंगी French toast, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस। और ये देखिए मेरा बहुत टेस्टी दिख भी रहा है नहीं ये French toast. तो चलिए इसका recipe देखते हैं। और साथ में इसमें हनी की गार्निशिंग कर लिया है मैंने, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़िया हो जाएगा। तो चलिए इसका recipe देखने के लिए मेरे साथ। Welcome friends, आज मुबिश, mubish ki kitchen में आपका सभी का स्वागत करती हूँ। Welcome. And Mubish आज बनाने जा रही है French toast. French toast बनाने के लिए मुझे क्या-क्या चाहिए उसको देखने से पहले मैं बोल दूँ, मेरा चैनल subscribe कर लीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और recipe अच्छी लगे तो शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो चलिए आज हम बनाते हैं French toast बढ़िया से फटाफट। बहुत इजी recipe है, बच्चों और बड़ों की फेवरेट है। तो चलिए देखिए मैंने क्या-क्या ले लिया है। सबसे पहले मैं आपको बताने जा रही हूँ, मैंने लिया है half cup sugar और मेरे पास है half cup sugar है, हाँ, और half cup से भी बहुत कम मेरे पास है ये दूध, मैंने मिनिमम तीन से चार स्पून है। और ये मेरे पास है ब्रेड, जिसको मैंने आधे आधे हाफ हाफ स्लाइसेस में काट कर लिए हैं। आप फुल भी ले सकती हैं, मगर मैंने हाफ लिया है। और दो इलायची के powder है और दो ठो अंडे हैं। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं French toast. सबसे पहले मैं एक बाउल में अपने अंडे ले लूँगी, दोनों अंडों को फोड़ के ले लूँगी। बहुत आहिस्ते से फोड़ना है जिससे इसमें अंडे के छिलके ना जाएं। ये देखिए बहुत आहिस्ते से मैंने, तो चलिए अब इसको अच्छे से फेंटने। फिर उसके बाद मैंने इसमें हाफ Suger ले लेना है, मुझे पूरा अभी नहीं डालना है, अपने अंदाज से जितना आप चाहें, और आधा आधा करके भी डालना है जिससे इसमें अच्छे से मिक्स हो सके। इलायची powder भी डाल लेना है और साथ में दूध जो मैंने लिया है तीन से चार स्पून दूध भी डाल लेना है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है धी अच्छे से, जिससे ये गिरे ना और साथ में मिक्स भी बढ़िया से हो जाए। ध्यान रहे आप इसको आराम से मिक्स करें। ये देखिए बढ़िया से मिक्स हो रहा है ना, अच्छे से फेंट ले, बहुत बढ़िया से फेंटना है। जितना अच्छे से आप फेंटेंगे उतना ही अच्छा और फ्लफ़ी आपका, अ, French toast बनेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा लगभग ये, अ, अंडे का घोल तैयार हो गया है। मैंने इसको बढ़िया से फेंट लिया है। ये देखिए
चलिए अब हम बनाना।
अब इसमें अब मैंने पैन चढ़ा चढ़ा लिया है। पैन में आप Oil ya ghee या butter का भी यूज़ कर सकती हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। वैसे मैंने इसमें दो से तीन स्पून Oil डाल दिया है और इसमें मैं ब्रेड के स्लाइसेस को अंडे में डुबो के फिर मैं पैन में डाल दूँगी। ध्यान रहे ब्रेड ब्रेड में कहीं भी जगह ना छूटे जिसमें अंडे का घोल ना लगा हो। ये देखिए, अब इसको बड़े आराम से आहिस्ते से मुझे पलट लेना है, जिससे आपका French toast बहुत बढ़िया से बन हो जाए। अंडे में जाने के बाद French toast थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है, ब्रेड सॉफ्ट हो जाता है, जिससे इसके टूटने का ज़्यादा डर रहता है। इसको बहुत आराम से पलटना पड़ता है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखें और बहुत ध्यान से पलटें। ये देखिए, बढ़िया से मैं फ्राई हो रहा है ना। आप अपने अकॉर्डिंग आपको लाइट ब्राउन चाहिए, डार्क ब्राउन चाहिए, आप कर सकती हैं। ये देखिए, मैंने डार्क ब्राउन कर लिया है। इससे इसका लुक बेटर दिखता है, बढ़िया दिखता है, बहुत टेस्टी दिखता है। देखिए इसका कितना बढ़िया लुक आ गया है ना। तो चलिए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, सर्व करने के लिए मैंने ले लिया है, ये इसको एक प्लेट में निकाल लिया है और साथ में इसमें मैं डाल दूँगी दो स्पून के करीब, वन या टू स्पून के करीब इसमें हनी डाल दूँगी, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़िया हो जाएगा। ये बहुत ही हेल्दी है, डिलीशियस है। आप अपने बच्चों को खिला सकती हैं और अपने घर डिज़र्ट में भी यूज़ कर सकती हैं। बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है और बहुत ही हेल्दी है। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखा देती हूँ कितना अच्छा दिख रहा है ना, कितना टेस्टी दिख रहा है। और इसको अपने घर में बनाइए और बच्चों और बड़ों खिलाइए। और मेरा चैनल subscribe करना मत भूलिएगा और like करना, कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आप मिलते हैं नेक्स्ट recipe.
आप मुझको यूट्यूब के साथ साथ इंस्टा पे भी फॉलो करिए और subscribe भी कीजिए साथ साथ। Thank you.